हेलो दोस्तों, सर्दियाँ ख़त्म होने को है और गर्मियाँ आने वाली हैं और गर्मियों में सबसे अच्छी फ्लावरिंग फ्लावरिंग करने वाला ये जो प्लांट है वो है portulaca का प्लांट। इसके रंग बिरंगे फूल गर्मियों में आपके गार्डन को बहुत ही सुंदर बना देंगे। लेकिन ऐसे सुंदर सुंदर फूल पाने के लिए आपको कुछ टिप्स फॉलो करने होंगे ताकि आपका प्लांट अच्छी फ्लावरिंग कर सके। क्योंकि ये जो प्लांट है ये ठंडियों में डोरमेंसी में चला जाता है और गर्मियों में फिर से ये फ्लावरिंग देने के लिए तैयार होता है, लेकिन इसके लिए हमें तैयारी करनी पड़ती है। तो सबसे पहला जो मेरा टिप्स है वो है कि आप जो भी आपके पास प्लांट है, चाहे गमले में हो चाहे ज़मीन पर हो, ये मेरा ज़मीन पर लगा हुआ प्लांट है, तो आप इसकी क्या करिए, हार्ड प्रूनिंग करिए, क्योंकि यही सही समय है जब हम इसकी हार्ड प्रूनिंग करेंगे और ये जो है इसमें से नई नई ब्रांचेस निकलेगी। ये एक सकुलेंट प्लांट की तरह ही है, इसमें जो पानी है स्टोर होकर रहता है, लेकिन ठंडियों में क्या है कि बहुत इसकी कंडीशन ख़राब हो जाती है। तो आप सबसे पहले तो इसकी अच्छी तरह से कटिंग करिए। अगर आप गमले में भी आपने लगा रखा है तो गमले में भी आप क्या करना है, अच्छी तरह से आपको उसकी प्रूनिंग करनी है, हार्ड प्रूनिंग करनी है। और हार्ड प्रूनिंग करने के बाद आप कुछ ही समय में देखेंगे कि आपका जो प्लांट है वो धीरे धीरे ग्रोथ करने लगा है और मा अप्रैल मई तक आपको ये इतने सारे फ्लावर फ्लावर से आपके गमले को या ज़मीन को भर देगा कि आपको मैं बता भी नहीं सकती। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं इसके फ्लावर्स। तो आप भी सबसे पहला ये जो काम है प्रूनिंग का वो कर लीजिए। इसकी दूसरी वैरायटी भी आती है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर लगता है और इसकी भी कटिंग जो है मैंने तैयार कर ली है। आप भी इसकी कटिंग लगा सकते हैं। बहुत तेज़ी से ये फैलता है। अगर आप ज़मीन में एक कटिंग लगाते हैं तो इतनी तेज़ी से ये फैलकर पूरे आपकी ज़मीन को भर देता है। तो देखिए ये कटिंग करने के बाद जो इसमें से निकला हुआ है ये जो कटिंग्स, इसे भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो आपको मैं कटिंग्स लगाना भी बताती हूँ, क्योंकि कई लोगों के पास ये प्लांट नहीं होगा, वो कटिंग से लगा सकते हैं। तो आपको करना क्या है, ये कटिंग ले लेना है और इसके लिए आपको मिट्टी ले लेना है। मिट्टी आप अच्छी बनाइए, मिट्टी जो है इसमें मिट्टी और कोकोपीट लीजिए। कोकोपीट जो है वो मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है और इस प्लांट को मॉइस्चर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। प्लांट में हमेशा नमी बनी रहनी चाहिए। साथ ही साथ पॉट की बात कर लें, ये गर्मियों में फूल देने वाला प्लांट है, तो आप जब भी पॉट का चुनाव करें वो सीमेंट या मिट्टी के गमले का ही उपयोग करें, क्योंकि अगर मिट्टी का गमला नहीं होगा या सीमेंट का गमला या प्लास्टिक के गमले में आप लगा रहे हैं तो वो क्या होगा, गर्मी से इसे अच्छी धूप की ज़रूरत होती है। वो गर्मी से क्या होता है कि प्लास्टिक का पॉट जो है बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, जिससे जड़ों के खराब होने का डर रहता है। अब हमें क्या करना है कि इसकी जो कटिंग्स है वो अच्छी तरह से इसमें से सारी पत्तियाँ निकाल देनी है। पत्तियाँ अच्छी तरह से निकाल दीजिए और इसे जो है पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए और आपको क्या करना है, सिर्फ इसे मिट्टी में लगा देना है। पत्तियाँ निकाल लीजिए ताकि इसमें जो है जड़ें बन सके।
अगर आप पत्तियाँ ज़्यादा मात्रा में छोड़ देंगे तो सारा एनर्जी जो है वो पत्तियों में जाएगा, जड़ों जड़ों को बनने में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। और आप याद रखिए कि जो ऊपर का पोर्शन है उसे ही ऊपर लगाइए और नीचे का पोर्शन जो है वो नीचे लगाइए ताकि जड़ें आ सके। तो इस तरह से देखिए हमने लगा दिया है। अब बात आती है fertilizer की। तो fertilizer में ये जो है Npk है उन्नीस उन्नीस उन्नीस, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको आधा चम्मच जो है एक लीटर पानी में घोलना है और ये जो है आप इसे अपने प्लांट को दे सकते हैं। अब प्लांट को देना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि ये जो प्लांट है ये बहुत ही न्यूट्रिशन इसको ज़रूरत होती है। आसानी से तो ग्रो हो जाता है, लेकिन फिर भी इसमें पानी अच्छी मात्रा में और न्यूट्रिशन थोड़ी देख रेख की ज़रूरत होती है अभी के लिए। उसके बाद जब एक बार फ्लावरिंग करने लगेगा तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मान लीजिए अगर आप जो है Npk यूज़ नहीं करना चाहते हैं केमिकल fertilizer, तो ये इस तरह का जैविक खाद आपको किसी भी नर्सरी पे मिल जाता है। आपको करना क्या है, सिर्फ इसका एक से दो चम्मच लेना है और इसे अपने प्लांट की मिट्टी में डाल देना है। अभी हम इसकी कटिंग लगा रहे हैं तो सॉइल को उपजाऊ बनाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम खाद का उपयोग कर रहे हैं। बाद में तो ये प्लांट जो है इसे खाद इन सब की ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो आप भी ये सारे टिप्स फॉलो करिए और अपने पौधों को गर्मियों के लिए तैयार कर लें ताकि ढेर सारे फ्लावरिंग कर सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।